मचलिया हमेशा अपने रंगीन पैटन और सुन्दर पंगों के कारण दुनिया की सबसे दिल्चस्प प्रजातियों में से एक है आज मैं आपको दुनिया की सबसे दिल्चस्प और जहरीली मचली के बारे में बताने जा रहा हूँ गहरे समुद्र में रहने वाली ये मचलियां दुनिया का सबसे जहरीला जीव है इसके जहर का बून भर भी अगर किसी सहर के पानी के स्रोत में मिल जाए तो लगबग पूरी अबादी खत्रे में आ सकती है जी हाँ, स्टोन फीज दिखने में साधरन मचलियों से बिलकुल अलग होती है सिधे सब्दों में कहें तो ये एक पत्थर की तरह दिखाई देती है धर्ती पर मौझूद जीव जन्तूओं की करोडो प्रजातियों की अपनी-अपनी अलग खासियत होती है हाला कि हमें सबी प्राणियों से खत्रा नहीं है लेकिन धर्ती पर ऐसे जीव जन्तूओं की भी कोई कमी नहीं है जिनके संपरकम मात्र में से ही आने से इंसान की मौत हो सकती है आपने ऐसे हजारों जीवों के बारे में तो सुना ही होगा जिसके काटने मातर से ही इंसान की मौत हो सकती है लेकिन आज हम आपको एक ऐसी मचली के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके जहर की एक बुन्ध मातर से छोटे मोटे सहरों की पूरी आबादी खत्म हो सकती है जी हाँ ये कोई साधरन मचली नहीं बलकि स्टोन फिस है यानि ये पूरी तरह पत्थर की ही तरह दिखाई देती है यही वज़ा है कि कई लोगों को इसके असली रुप का अंदाजा नहीं लग पाता और वे इसके जहर के सिकार हो जाते हैं मेडिया रिपोर्ट्स में कहा गया है कि यदि किसी इंसान ने गलती से भी इस मचली पर अपना पैर रख दिया तो उसकी जान पर आफ़त बनाती है दरसल ये मचली अपने सरीर के संपर्क में आने वाली किसी भी चीज को 0.5 सेकंड के अंदर चपेट में लेकर जहर छोड़ देती है इस्टोन फीज की बाहरी तवचा बाकी मचलीयों की तरह मुलायम नहीं बलकि काफी सक्त पत्थर की तरह होती है स्टोन फीज लगबग 40 सेंटीमीटर लंबी और 2 किलो ग्राम वजनी होती है इस मचली के 13 स्पाइंस होते हैं जैसा कि आपको मैंने पहले ही बताया कि स्टोन फीज का जहर इतना खतरनाक होता है कि एक बुन जहर ही हजारों की अबादी को खत्म कर सकता है इंडो पैसिफिक समुद्र में पाए जाने वाली इस मचली से गोता खोर इतना डरते हैं कि समुद्र में गोता लगाने से पहले उन्हें इस बात की ट्रेनिंग दी जाती है कि गहरे पानी में स्टोन फीज नजर आ जाये तो किस तरह से भे बच कर निकल सकते हैं समुद्र में काफी धिमी गती से तैरने वाली मचली है लेकिन सिकार पकड़ने की इसकी रपतार एकदम अलग है ये सिर्फ 15 सेकंड में अपने सिकार का काम तमाम कर देती है दूसर रंग की ये मचली आमतोर पर पत्थनों के पीछे चीपे रहती है ताकि कोई उसे देखना सके रंग के अलावा मचली का पूरा सरीर ऐसा है जो समुद्र के वातावरन से मेल खाता है छोटी दिखाई देने वाली ये स्टोन फीस खारे पानी की सबसे खतरनाक मचली मानी जाती है इसकी वज़ा है इसका जहर और सिकार करने का तरीका तो दोस्तों आपको हमारी ये स्टोन फीस के बारे में जानकारी कैसी लगी हमें नीचे कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं साथी साथ हमारे चैनल को अभी सबस्क्राइब भी करें और सेर करना ना भूले मिलते हैं अगले दिल्चस्प और रोचक वीडियोस में तब तक के लिए धन्यवाद